दोस्तो आज मैं बैठा हूँ जैन मंदिर में और मेरे पास टाइम नहीं है आलक से वीडियो बनाने के लिए तो मैं यहीं पर बैठ कर आप लोगों के लिए गेमिंग न्यूस का एक और वीडियो शूट कर रहा हूँ तो सबसे पहले पॉइंट पे दोस्तों मैं बात करूँगा Ghost World Tokyo Game के बारे में आपको पता है 32 कंपनी की गेम है लेकिन अब इस गेम को डिले कर दिया गया है 2022 के लिए सैगिंड पॉइंट पे दोस्तों मैं बात करूँगा Man Eater गेम की Man Eater आपको पता ही कि PS Plus में फ्री मिली थी अब इसका एक और नया DLC आ रहा है जिसका नाम है Truth Quest और ये 31 अगस्त को रिलीस होगा अब ये पेड होगा कि फ्री होगा इस बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता ठाइड पॉइंट पे दोस्तों मैं बात करूँगा Nair Automata गेम के बारे में जिसका आप नया प्याच आने वाला है 15 जुलाई को तो PC पर आप इसको अब्रेट करके खेल सकते हैं इसके बाद दोस्तों बात करेंगे Crest and Blast गेम के बारे में जो कि एक Adventure Racing गेम है और ये 14 September को Only Nintendo Switch पर रिलीज हो रही है और लाजट पॉइंट पर दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा Phonics Point गेम के बारे में जो कि एक October को रिलीज है PS4 और PS5 और सभी प्लेटफॉर्म पर आप इस गेम को खेल सकते हैं